Hi guys, this is Mujeeb, welcome back to our channel Treasure of Knowledge. Guys, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे Continuous Tense. हाँ गाइस, आज मैं आपको Present, Past, Future तीनों के Continuous Tense बताने वाला हूँ, सिखाने वाला हूँ इस एक वीडियो के अंदर। हाँ गाइस, इससे पहले की वीडियो में हमने सीखा था indefinite tense, present, past, future तीनों के Indefinite Tenses को मैंने एक ही वीडियो के अंदर सिखाया था, आपको बताया था किस तरीके से Indefinite Tense का यूज़ किया जाता है, चाहे वो Present का हो, Past का हो, Future का हो। गाइस, यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं यहाँ पे उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं या फिर ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए गाइस, आज हम सीखते हैं Continuous Tense. तो गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं Present Continuous Tense की। इसकी पहचान को जान लेते हैं, पहले समझ लेते हैं ये जो Present Continuous Tense है इसकी पहचान क्या होगी। तो गाइस, Present Continuous Tense की पहचान होती है रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ। तो जब भी सेंटेंस के लास्ट में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ आ जाए तो आपको समझ जाना है कि ये Present कंटिन्यूस का टेंस है। इसमें गाइस आपको सभी सब्जेक्ट के बाद helping verb is am are का यूज़ करना है, देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। मतलब जो जो मेन वर्ब होती है आना जाना खेलना, तो मेन वर्ब में आपको आईएनजी का यूज़ करना है, देन ऑब्जेक्ट का यूज़ करना है। ओके गाइज, चलिए ये भी जान लेते हैं कि यहाँ पर ये जो इज एम आर जो हेल्पिंग वर्ब है किसके साथ हम इनका यूज़ करेंगे, इज कब आएगा, एम कब आएगा और आर का यूज़ किसके साथ किया जाएगा, ये भी जान लेते हैं। तो गाइज आप ऊपर देख सकते हैं singular subject he she it name के साथ हमें लगाना है इज और आई के साथ यूज़ किया जाएगा एम और plural subject you we they के साथ हमें यूज़ करना है आर का। ओके, तो इस तरीके से इज एम आर का यूज़ करेंगे। तो आप ऊपर देख सकते हैं ये चार्ट मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है, डिस्प्ले कर दिया है, तो आप स्क्रीन पर इसको बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं। आगे तक इसको मैं यहाँ पर डिस्प्ले करूंगा जिससे आप समझ जाएंगे कि ही she it name के साथ इज लगाना है और आई के साथ हमें एम लगाना है और you we दे के साथ हमें आर का यूज़ करना है। ओके गाइज, बाकी मैंने आपको बता दिया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का यूज़ करेंगे। अगर बात करेंगे हम negative Sentence की, तो गाइज negative Sentence बनाने के लिए आपको ये जो इज एम आर है इसके बाद आपको डायरेक्टली नॉट का यूज़ करना है, तो सेंटेंस आपका बन जाएगा नेगेटिव। चलिए गाइस, सबसे पहले आप एग्जांपल देखिए, स्क्रीन पर मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ, जिससे कि यहाँ पर दिया गया है मैं जा रहा हूँ और वह जा रहा है और तुम जा रहे हो। ओके गाइज, तो मैं जा रहा हूँ तो ये कंटिन्यूस का है, समझ जाएंगे रहा हूँ आ गया मतलब Present कंटिन्यूस का है। मैं की English होगी आई और आई के साथ हमें लगाना है एम। ऊपर भी आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लियर लिखा है, तो आई के साथ एम का यूज़ किया जाता है। मैं जा रहा हूँ, I am, जाने को बोलते हैं गो, तो इसमें लग जाएगा I N G, तो I am going, I am going. वह जा रहा है, वह जा रहा है तो वह की English होगी ही और ही के साथ हम लगाएंगे इज और ही इज यहाँ पे गोइंग हो जाएगा, ही इज गोइंग। और तुम जा रहे हो, अब तुम की English क्या होगी गाइस, यू और यू के साथ हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे आर, ऊपर भी आप देख सकते हैं यू के साथ आएगा are, you are going. Okay guys, तो ये बन गया मैं जा रहा हूँ, I am going, वह जा रहा है, ही इज गोइंग और तुम जा रहे हो, यू आर गोइंग।
यदि गाइस आप इसको नेगेटिव बनाना चाहें, मैं नहीं जा रहा हूं तो I am not going, वह नहीं जा रहा है ही इज़ नॉट गोइंग, और तुम नहीं जा रहे हो you are not going. Okay guys, एक एग्जांपल और देख लेते हैं, जैसे कि मैं खेल रहा हूं, वह खेल रही है और हम खेल रहे हैं। तो गाइस इसको भी कैसे बनाएंगे, मैं खेल रहा हूँ I am playing, आई के साथ आएगा एम और खेले को बोलते हैं प्ले, इसमें I N G लगा देंगे। मैं खेल रहा हूँ I am playing, वह खेल रही है she is playing, वह खेल रही है she is playing, और हम खेल रहे हैं वी आर प्लेइंग। इनको नेगेटिव बनाएंगे तो इनमें नॉट लगा दीजिए, I am not playing, she is not playing, we are not playing. Okay guys, तो ये हुआ हमारा Present Continuous Tense. तो इस तरीके से आपको Present Continuous Tense को बनाना है। बात करते हैं हम Past कंटिन्यूस की। तो गाइस Past कंटिन्यूस की पहचान को समझ लेते हैं। सबसे पहले इसमें आएगा रहा था, रही थी, रहे थे। तो गाइस सेंटेंस के लास्ट में जब भी रहा था, रही थी, रहे थे आ जाए तो आपको समझ लेना है ये Past कंटिन्यूस का टेंस है। इसमें गाइस सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब यूज़ की जाएगी वाज, वर, और इसमें भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का यूज़ करेंगे। जान लेते हैं कब वाज आएगा कब वर आएगा। तो गाइज मैं आपको बता दूं, singular subject he, she, it, name और आई के साथ भी यहाँ पे आपको वाज का यूज़ करना है। याद रखिए guys, singular subject he, she, it, name और आई के साथ हेल्पिंग वर्ब वाज का यूज़ किया जाएगा। बाकी plural subject you, we, they, इन सभी के साथ आपको हेल्पिंग वर्ब वर लगा देना है। बाकी we one I N G का यूज़ करना है। चलिए गाइज इसके भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ मैं जा रहा था, वह जा रही थी और तुम जा रहे थे। तो मैं जा रहा था, मैं की English होगी आई, आई के साथ आएगा was, I was going, I was going, और वह जा रही थी तो कैसे बनेगा she was going, she, she के साथ आएगा वॉज, she was going, और तुम जा रहे थे, तुम की English होगी you, you were going, you were going. इसको भी नेगेटिव बनाना चाहेंगे तो नेगेटिव बनाने के लिए डायरेक्टली आपको नॉट का यूज़ कर लेना है। हेल्पिंग वर्ब के बाद वाज वर के बाद नॉट आ जाएगा, मतलब मैं नहीं जा रहा था, आई वॉज नॉट गोइंग, वह नहीं जा रही थी, she was not going, और तुम नहीं जा रहे थे, you were not going. Okay guys, तो इस तरीके से हमें Past Continuous Tense का यूज़ करना है। चलिए गाइज अब बात करते हैं हम Future कंटिन्यूस की। तो गाइज Future कंटिन्यूस की पहचान को जान लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं ये जो Future Continuous Tense है इसकी पहचान क्या होगी। गाइज Future कंटिन्यूस में पहचान होगी रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, या फिर ता रहेगा, ती रहेगी, ते रहेंगे। ये भी Future कंटिन्यूस की पहचान है। ओके गाइज बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, मैंने क्लियर आपको बता दिया है। रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, या फिर ता रहेगा, ती रहेगी, ते रहेंगे, ये Future कंटिन्यूस की पहचान है। इसमें गाइस आपको सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना है विल, शैल, इसके बाद आएगा be, then V one, I N G और ऑब्जेक्ट का यूज़ करना है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं गाइस, मॉडर्न English में क्या होता है, तो मॉडर्न English में गाइस शैल का यूज़ नहीं किया जा रहा है, मॉडर्न English में विल का यूज़ किया जाने लगा है। तो आपको यहाँ पे सभी सब्जेक्ट के साथ will be का यूज़ करना है, then V one I N G का यूज़ करना है। यदि आप आई और वी के साथ शैल यूज़ करना चाहते हैं तो आप आई और वी के साथ शैल बी का यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको यूज़ नहीं करना है तो आप डायरेक्टली सभी सब्जेक्ट के साथ आप will be लगा सकते हैं। चलिए गाइस इसके एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि वह खेल रहा होगा, वह खेल रहा होगा, तो वह की English होगी ही, ही के साथ लगा दीजिए will be, he will be playing, he will be playing. इसके बाद अगर हम बोलें वह लिख रही होगी, वह लिख रही होगी, तो कैसे बनेगा she will be writing, she will be writing. मैं पढ़ाता रहूँगा, मैं पढ़ाता रहूँगा, तो I will be teaching, I will be teaching, या फिर अगर इसको शेल से बनाना चाहूँ तो आई शैल बी टीचिंग, मैं ऐसे इसको बोल सकता हूँ। तो मैं पढ़ाता रहूँगा, I will be teaching. Okay guys, तो इस तरीके से Present, Past, Future तीनों के Continuous Tense को मैंने आपको बता दिया है। Present कंटिन्यूस, Past कंटिन्यूस और Future कंटिन्यूस तीनों की मैंने आपको पहचान बता दिया है। अब हम इसको कंपेयर करके देख लेते हैं और एक साथ इसको समझ लेते हैं किस तरीके से इनका यूज़ किया जाता है। गाइस बहुत ही आसान है, बिल्कुल ईजिली तरीके से मैं आपको एक बार और बता दे रहा हूँ इनका कंपेयर करके। देखिए सभी में मैंने एक चीज़ आपको कॉमन बताई है कि सभी में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। मतलब जो भी कंटिन्यूस होगा Present, Past, Future तीनों ही कंटिन्यूस में हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का यूज़ करना है। सिर्फ आपको याद रखना है इसकी पहचान और हेल्पिंग वर्ब। जी गाइस, इसकी पहचान और आप हेल्पिंग वर्ब याद रखिए तो आप कोई भी कंटिन्यूस को Present, Past, Future को यूँ चुटकियों के अंदर बना लेंगे। तो वो कैसे, देखिए Present कंटिन्यूस में क्या है, रहा है, रही है, रहा हूँ, और Past कंटिन्यूस में रहा था, रही थी, रहे थे आ जाएगा, और Future में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे ये आ जाएगा। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये तीनों की पहचान है। अब तीनों में हेल्पिंग वर्ब क्या है, देखिए Present में इज एम आर और Past में वॉज वर और Future में विल बी। Present में इज एम आर, अब ये किसके साथ आएगी ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, और Past में वाज वर और Future में विल बी का यूज़ करना है, बाकी वी वन और आई एन जी कॉमन है। ओके गाइज, तो चलिए मैं तीनों का एक एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे कि अगर मैं कहूँ वह लिख रहा है, वह लिख रहा था और वह लिख रहा होगा, ये तीनों को देख लीजिए, वह लिख रहा है, वह लिख रहा था और वह लिख रहा होगा। वह लिख रहा है, ही इज़ राइटिंग, और वह लिख रहा था तो इज़ की Past फॉर्म हो जाएगी वॉज, ही वॉज राइटिंग, और वह लिख रहा होगा he will be writing, he will be writing. Okay guys, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं Present, Past, Future तीनों ही Continuous Tense को मैंने क्लियर करके बता दिया है, आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आज आप सीख गए होंगे कि Present Continuous Tense के वाक्यों को किस तरीके से बनाया जाता है। तो गाइस इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सारे फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और गाइस यदि आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा, जिससे आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर आपको मिलते रहेंगे। Thank you so much.